Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो ये है Realme Buds T310 earbuds जो कि मिल रहा है फ्लिपकार्ट के सेल में बाईस सौ रुपये में। वैसे इसका रेगुलर प्राइस रहता है पच्चीस सौ रुपये। तो क्या आप लोगों को बाईस सौ रुपये में इसको लेना चाहिए या नहीं? बिकॉज मैं इसको कल से यूज़ कर रहा हूँ और इसमें कुछ चीज़ें ऐसी मिल जाती है जो कि आप लोगों को जानना ज़रूरी है। सो रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखें, आज इसका डिटेल्ड Review होने वाला है। इसमें क्या अच्छा है और क्या बुरा है सब कुछ जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें, कहीं पर भी स्किप ना करें। बाकी चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहले बात करते हैं बॉक्स कंटेंट की। तो यहाँ पर इस तरह का खूबसूरत सा येलो कलर का बॉक्स मिल जाता है, जहाँ पर बर्ड्स के डिज़ाइन और काफ़ी सारे फीचर्स को मेंशन किया गया है। बाकी बॉक्स के अंदर आपको बस तीन चीज़ें मिलती है। सबसे पहले ईयरबड्स मिल जाता है केस के साथ, उसके बाद दो पेयर एयर टिप्स के मिल जाते हैं और यूज़र मैनुअल दी गई है इसमें। इसमें आपको कोई भी केबल नहीं मिलती है। तो ये सारी चीज़ें बॉक्स में दी गई हैं। बाकी अब आते हैं केस की तरफ। और फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो भाई केस के डिज़ाइन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई, बिकॉज़ सिंपल सी डिज़ाइन है और काफ़ी कॉम्पैक्ट है। तो अगर आप पॉकेट में रखते हैं तो आपको ज़रा भी फील नहीं होगा इसमें। बाकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर इसने मुझे काफ़ी डिसअपॉइंट किया, बिकॉज़ देख सकते हैं जो लीड के ऊपर पॉलिश है वो फेडेड है और इस प्राइस में इस तरह की पॉलिश मैंने एक्सपेक्ट नहीं की थी। तो देखने में थोड़ा सा चीप वाली फीलिंग आती है। हालांकि मैट फिनिश है जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। बाकी यहाँ पर Realme की ब्रांडिंग मिल जाती है, यहाँ पर इंडिकेटर लाइट और नीचे में टाइप सी पोर्ट दिया गया है। इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर इस तरह से बड्स रखे हुए मिल जाते हैं। बाकी हिंज की क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है और ज़रा भी हिलता नहीं है। बाकी देख सकते हैं कुछ इस तरह की आवाज़ आती है जो कि काफ़ी सॉलिड फील होती है। इसके बर्ड्स की बात करें तो यहाँ पर इस तरह के खूबसूरत से छोटे-छोटे बर्ड्स मिल जाते हैं जिसके डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम है और ये काफ़ी लाइट वेट है, तो पहनने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाले हैं। बाकी फिटिंग भी अच्छी है, देख सकते हैं इस तरह से कानों में फिट हो जाता है और ये नया डिज़ाइन मिलती है इसमें, तो जितना भी हेड को हिलाएंगे ये गिरने वाला नहीं है, तो फिटिंग प्रॉपर मिलती है। बाकी बर्ड्स में आपको I P fifty five की रेटिंग भी मिल जाती है, तो ये डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट है, मतलब हल्की फुल्की बारिश में या फिर जिम में जाते हैं पसीना होता है उससे ये ख़राब नहीं होगा। तो बर्ड्स के डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है, बट केस में जो पॉलिश मिलती है वो उतनी अच्छी नहीं मिलती है और ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी इसमें, बिकॉज इसी प्राइस में C M F Buds Pro आ जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है और उसकी बिल्ड क्वालिटी इससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। अब कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें ब्लूटूथ 5.4 का सपोर्ट दिया गया है जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है, बट कमाल की बात यह कि इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा स्लो है। मतलब लीड को ओपन करते हैं तो फ़ोन से पेयर होने में इसको 4 से 5 सेकंड लग जाते हैं और कभी-कभी तो और भी ज़्यादा टाइम लगता है, जो कि काफ़ी अजीब लगा मुझे, बिकॉज बहुत सारे बर्ड्स में ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट होता है बट वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होते हैं, मतलब 1 से 2 सेकंड में पेयर हो जाते हैं, बट इसको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन अच्छी बात है कि यहाँ पर डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी का फीचर दिया गया है, तो आप दो डिवाइस के साथ इसको पेयर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी एक इशू है, ये ऑटो स्विच नहीं होता है, मतलब अगर आप एक डिवाइस पे गाना सुन रहे हैं तो पहले जाकर उसको स्टॉप करना पड़ेगा, तब जाकर ये दूसरी डिवाइस से पेयर होगा, तो ये भी एक इशू है इसमें। रही बात बैटरी की, तो बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है और इसमें आपको टोटल 40 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलने वाला है। तो आप मानकर चलिए अगर आपको 4-5 घंटे कम भी मिलते तो भी काफ़ी अच्छा है बैटरी बैकअप। और सुपर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, मतलब अगर आप इस बर्ड्स को 10 मिनट चार्ज करेंगे आपको 5 घंटे का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा, जो कि देखा जाए तो ज़बरदस्त है और इतनी फास्ट चार्जिंग मैंने किसी भी बर्ड्स में नहीं देखी।
बात करें साउंड क्वालिटी की तो यहाँ पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है और साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है इसकी। इसमें 12.4 mm का डायनेमिक बेस ड्राइवर दिया गया है और बेस बहुत ही थम्पिंग और डीप बेस मिलती है, मतलब आपको एक एक पंच अच्छे से सुनाई देगा इसमें। उसके बाद ट्रेबल काफ़ी क्रिस्प और शार्प मिलते हैं और वोकल्स काफ़ी ज़्यादा क्लियर है। तो साउंड क्वालिटी एक तरफा है, कोई भी कमी नहीं है और म्यूज़िक सुनने में आप लोगों को मज़ा आने वाली है इस पर। इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन भी काफ़ी अच्छा है इसका और लाउडनेस काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, मतलब लाउडनेस को लेकर आपको कोई भी इशू नहीं आएगा इसमें। उसके अलावा इसमें स्पेशल ऑडियो का सपोर्ट भी दिया गया है और इक्वलाइजर का फीचर भी मिल जाता है जो कि आप ऐप से सेट कर सकते हैं। बाकी एक चीज़ काफ़ी इंप्रेसिव है कि अगर आप इसको फुल भी करते हैं तो वहाँ पर भी साउंड फटता नहीं है, मतलब ज़ीरो डिस्टॉर्शन मिलता है इसमें। तो कह सकते हैं साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है इस प्राइस में। बाकी यहाँ पर टच सेंसर दिया गया है जो कि काफ़ी रिस्पॉन्सिव है, तो टैप करके आप सॉन्ग को प्ले पॉज कर सकते हैं, ट्रैक को चेंज कर सकते हैं और मोड को स्विच कर सकते हैं। बाकी इसको आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं ऐप में जाके, जिसके बारे में आगे बात करेंगे। अब इसमें 46 डीबी तक का हाइब्रिड एएनसी दिया गया है जो कि काफ़ी इफेक्टिव है और आसपास का शोर जैसे कि फ़ैन की आवाज़, वॉशिंग मशीन की आवाज़ काफ़ी हद तक ये कम कर देता है। बाकी यहाँ पर आपको तीन लेवल मिल जाते हैं एएनसी के, मैक्स, मॉडरेट और माइल्ड, तो अपने हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। उसके अलावा इसका जो ट्रांसपेरेंसी मोड है काफ़ी अच्छे से वर्क करता है और आसपास का शोर आप बड्स के थ्रू सुन सकते हैं। तो कह सकते हैं इस प्राइस में आपको दोनों चीज़ें काफ़ी बढ़िया मिलती है। इसमें Realme link ऐप का सपोर्ट दिया गया है, जिसको ओपन करते हैं तो देख सकते हैं डिवाइस कनेक्टेड है और यहाँ पर सबसे पहले बैटरी दिख जाती है, केस और बड्स दोनों की। बाकी बड्स को एक बार पहन लेते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, नॉइस कैंसिलेशन, ऑफ और ट्रांसपेरेंसी। तो यहाँ से आप स्विच कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जाएंगे तो आपको तीन लेवल मिल जाते हैं नॉइस कैंसिलेशन के, मैक्स, मॉडरेट और माइल्ड। उसके अलावा यहाँ पर स्मार्ट डे विंड टेक्नोलॉजी, तो अगर इसको ऑन करते हैं तो जो हवा का शोर है वो भी कम हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर डायनेमिक ऑडियो, तो इसको ऑन करते हैं तो यहाँ से आप फ्रिक्वेंसी को सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद चलते हैं इक्वलाइज़र मोड में, तो यहाँ पर आपको चार मोड मिलते हैं, clear vocals, nature balance, clear bass और बेस बूस्ट। तो बेस बूस्ट में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा बेस ओवर पावर हो जाती है और इसका जो बेस्ट आउटपुट है वो है नेचर बैलेंस पे। बाकी इक्वलाइज़र में जाएंगे तो यहाँ से आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं इसमें। उसके बाद यहाँ पर स्पेशल ऑडियो का फीचर दिया गया है जहाँ पर आपको 360 सराउंड साउंड इफेक्ट मिलता है जो कि बहुत ही मस्त लगता है, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी बैक चलते हैं तो यहाँ पर वॉल्यूम इन्हेंसर, उसके बाद अदर्स में यहाँ पर डुअल डिवाइस कनेक्शन, तो यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। बाकी बैक चलते हैं दोबारा से, हालांकि जिसकी ऐप है वो थोड़ा सा लैगी है। उसके बाद यहाँ पर गेम मोड दिया गया है, तो यहाँ से आप गेम मोड को ऑन ऑफ कर सकते हैं। एयरबड फिट टेस्ट, तो यहाँ पर क्या होता है कि प्ले करते हैं तो ये डिटेक्ट करता है कि आपने एयरबड्स को सही से पहना हुआ है या नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पर एवरेज आया है, तो प्रॉपर तरीके से पहनेंगे तो यहाँ पर बिल्कुल गुड आएगा। बाकी माइंड फ्लो मोड, इसमें आप जाएंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे सूदिंग साउंड मिल जाते हैं और इसको सुनकर आप थोड़ा सा रिलैक्स फील कर सकते हैं। बाकी बैक चलते हैं तो यहाँ पर लास्ट में बटन सेटिंग्स, तो यहाँ से आप टच सेंसर को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस तरह की ऐप मिल जाती है इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स तो मिल जाते हैं, बट थोड़ा सा लैगी लगी मुझे।
बाकी बात करें गेमिंग की तो यहाँ पर गेमिंग मोड दिया गया है और इसमें 45 एम एस की लो लेटेंसी मिल जाती है। तो इस पर आप गेमिंग कर सकते हैं, जैसे कि सी ओ डी या फिर पबजी खेल सकते हैं। बट मैंने इसमें सी ओ डी प्ले किया तो आवाज़ थोड़ा सा लेट आ रही थी। शूट करते हैं तो थोड़ी देर के बाद आवाज़ आती है, मतलब हल्का सा आपको डिले महसूस हो सकता है इसमें। हालांकि सैंपल आप लोगों को दिखा देता हूँ। इसकी कॉल क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है बिकॉज यहाँ पर सिक्स माइक का सपोर्ट दिया गया है और ईच बड्स में तीन तीन माइक मिल जाती है, तो कॉलिंग काफ़ी अच्छे से हो जाती है, कोई भी इशू देखने को नहीं मिला मुझे। बाकी माइक की क्वालिटी आप लोगों को सुना देता हूँ। तो अभी तक जो आप लोग आवाज़ सुन रहे थे वो मेरे इस प्रोफेशनल माइक से रिकॉर्ड हो रही थी।
और अभी आप जो आवाज़ सुन रहे हैं वो Realme Buds T310 के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। तो जब आप इससे कॉल पर बात करेंगे तो सामने वाले को कुछ इस तरह की आवाज़ सुनाई देगी। बाकी देख सकते हैं फ़ैन चालू है, तो इस तरह की नॉइस कैंसिलेशन इसमें मिल जाती है कॉलिंग के समय।
तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इसको लेना चाहिए या नहीं, बिकॉज फ्लिपकार्ट पर ये डिस्काउंटेड प्राइस मिल रहा है मात्र इक्कीस सौ निन्यानवे रुपये में और प्राइस के अकॉर्डिंग डिवाइस काफ़ी बढ़िया है, बट कुछ चीज़ें यहाँ पर बहुत ख़राब मिलती है, जैसे कि जो पॉलिश है वो काफ़ी अजीब सी है और दिखने में चीप लगता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो कनेक्टिविटी है काफ़ी ज़्यादा स्लो है और डुअल डिवाइस में आपको इशू देखने को मिल सकता है। बाकी तीसरी चीज़ ये गेमिंग को टारगेट नहीं करता है बिकॉज वहाँ पर हल्का सा डिले आपको महसूस होगा। उसके अलावा सारी चीज़ें यहाँ पर परफेक्ट मिलती है, जैसे कि साउंड क्वालिटी बहुत ही अमेजिंग और ज़बरदस्त है, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है, कॉल क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलती है और इसका ए एन सी भी इस प्राइस में बढ़िया मिलता है। तो प्राइस के अकॉर्डिंग डिवाइस अच्छा है इन चीज़ों को छोड़कर। हालांकि इसकी जगह पर आप सी एम एफ बड्स प्रो ले सकते हैं, ये ज़्यादा बेहतर है सभी मामलों में। बट इसमें आपको एक कमी मिलती है, इसमें डुअल डिवाइस पेयरिंग का फीचर नहीं मिलता है, लेकिन एक चीज़ एक्स्ट्रा मिलती है वो है इन ईयर डिटेक्शन फीचर। तो अगर बड्स कानों से निकालेंगे म्यूज़िक बंद हो जाएगी, जबकि ये फीचर इसमें नहीं मिलता है। तो आप लोग बताइए आप लोगों को दोनों में से कौन सा ज़्यादा बेहतर लगता है, कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप लोगों का कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।